Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं Miscellaneous Exercise of Integration का क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं क्या है। Integrate the function x square plus x plus one, ऊपर क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है, नीचे फैक्टर्स की फॉर्म में दे रखी है, तो पार्शियल फ्रैक्शन से हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। कैसे करेंगे देखो ध्यान से, यहीं पे ले लेते हैं इसको, इसके फैक्टर्स को ए बाय, यहाँ पे x प्लस वन का स्क्वायर है तो पहला फैक्टर ले लेंगे x प्लस वन, फिर प्लस में b बाय क्या आ जाएगा x प्लस वन का स्क्वायर, और प्लस में c बाय थर्ड फैक्टर क्या है x प्लस टू। आ गए मेरे पास तीनों फैक्टर। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। यहां पे क्या आ गया मेरे पास x square plus x plus one upon में x प्लस वन का स्क्वायर और x plus two equal to क्या आ जाएगा, यहां पे एलसीएम लेंगे तो यही एलसीएम आ जाएगा x प्लस वन का स्क्वायर और x plus two. X plus one से x प्लस वन कट गया तो a इंटू क्या आ गया x plus one into x plus two, फिर प्लस में b है तो b इंटू क्या आ जाएगा x प्लस वन के स्क्वायर से ये कट गया तो इंटू में क्या आ गया x प्लस टू, फिर प्लस में c इंटू इससे ये कट गया तो यहां पे क्या आ गया x प्लस वन का स्क्वायर। क्लियर, डिनोमिनेटर से कट गया, सिंप्लीफाई करते हैं इसको, x square plus x plus one equal to, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे a इंटू, पहले इसकी मल्टीप्लाई कर लेते हैं x की x से x square plus three x हो जाएगा और प्लस में टू, फिर प्लस में बी एक्स और प्लस में टू बी, और यहाँ पे c into x plus one का स्क्वायर था तो क्या हो जाएगा c into x plus one का स्क्वायर ओपन कर लो, x square plus one plus two x. अब इसको और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे अंदर मल्टीप्लाई करके, a x square plus three a x और प्लस में टू ए और प्लस में बी एक्स प्लस में टू बी, सी से अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो c x square plus c plus two c x, ये हो गया। और यहां पे लेफ्ट साइड क्या आ गया x square plus x plus one. Clear, इसको आगे फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं। अब x square plus x plus one equal to, square वाली टर्म देखो बच्चों कहां पे, एक ये है एक ये है, तो x square बाहर लिया, अंदर क्या बच गया a प्लस सी। फिर देखते हैं हम x वाली टर्म कौन सी है, एक ये है एक ये है एक ये है, यहां से x को मान लिया तो अंदर क्या बच गया three a plus b plus में टू सी। फिर विदाउट x वाली टर्म देख लो, टू ए टू बी और c, तो टू ए प्लस में टू बी और प्लस में c कर लिया। अब यहां पे क्या करना है, हमें कंपेयर करने हैं कोफिशिएंट्स को। अब x स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पे a प्लस सी है, यहाँ पे x स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे ऑन कंपेयर।
कंपेयर किया तो a plus c is equal to one हो गया। फिर x वाला कंपेयर करो, three a plus b plus two c equal to ये भी वन हो गया, और two a plus two b और प्लस में c इक्वल टू ये भी क्या हो गया, कांस्टेंट भी हमारा वन के इक्वल आ गया। ये बात क्लियर हो गई, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इनकी नेमिंग कर लेते हैं। यहाँ पे इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लिया, इसको सेकंड, इसको थर्ड। अब करें क्या, ध्यान से देखो, अगर मैं थर्ड और फर्स्ट को ऐड कर लूं और सेकंड को सब्ट्रैक्ट कर दूं उसमें से, तो रिजल्ट आ जाएगा मेरे पास। क्या करूं मैं यहाँ पे ऐड, यहाँ पे फर्स्ट एंड थर्ड और माइनस कर दूं सेकंड को। फर्स्ट और थर्ड को ऐड करो, टू ए और ए क्या हो गया, थ्री ए प्लस में टू बी और सी प्लस सी क्या हो गया, टू सी। इसमें से माइनस करना है इसको, तो माइनस का थ्री ए माइनस का बी माइनस का two c equal to right side में वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो। थ्री ए में से थ्री ए गया कैंसिल आउट, टू बी में से बी गया बी, टू सी से टू सी कैंसिल आउट, तो बी इज इक्वल टू क्या आ गया मेरा, जीरो आ गया, नहीं आया, जीरो गलत आ गया। यहाँ पे देखो वन और थ्री को ऐड किया था, one plus one two, two minus one क्या आएगा, राइट साइड वन आएगा, तो बी इक्वल टू क्या आ गया, वन। बी की वैल्यू मुझे मिल गई वन। अब बी की वैल्यू वन मिलने के बाद मुझे क्या चाहिए, ए और सी की वैल्यू और चाहिए, तो ए और सी की कैसे निकाल सकते हैं वो भी देख लेते हैं। बी की वैल्यू को यहां पे पुट कर लेते हैं मान लो हम, या फिर इसके अंदर पुट कर लो, कहीं भी पुट कर सकते हैं जहां पे भी आपका दिल करे। मान लो सेकंड इक्वेशन में पुट करते हैं। फर्स्ट इक्वेशन क्या थी हमारे पास, a plus c equal to one, यहाँ पे वन पुट किया, राइट साइड गया, वन माइनस वन जीरो हो गया, मतलब three a plus two c equal to zero हो गया। ऊपर वाली इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर लो, टू ए टू सी और ये हो गया टू, माइनस कर देंगे, माइनस माइनस माइनस, ये कैंसिल आउट, थ्री ए में से टू ए गया, माइनस का a is equal to two, और ए की वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, माइनस का टू। ए की वैल्यू माइनस टू आ गई तो बी यहाँ पे सी की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, माइनस टू इस तरफ जाएगा, सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। ए बी सी तीनों वैल्यूज हमारे पास आ चुकी। अब इन वैल्यूज को क्या करना है हमें, फर्स्ट इक्वेशन में जो हमारी स्टार्टिंग में हमने पार्शियल फ्रैक्शन किया था वहां पे पुट करना है बस। देखो क्या करेंगे यहाँ पे, a by x plus one, a की वैल्यू माइनस टू थी तो minus two integration d x by x plus one, फिर प्लस में बी की वैल्यू क्या है वन, तो d x by x plus one का स्क्वायर, फिर प्लस में सी की वैल्यू क्या है थ्री, तो थ्री बाहर integration d x by x plus two. इसको सिंप्लीफाई कर लो, यहाँ पे क्या आ गया माइनस का टू, ये क्या हो गया मेरा x प्लस वन का डेरिवेटिव ले, वो इंटीग्रेशन करेंगे तो log of mod x plus one. फिर यहाँ पे x plus one का स्क्वायर दे रखा है बच्चों, इसको अगर हम सिंप्लीफाई करें ऊपर ले जाके तो क्या हो जाएगा, ये मेरे पास x plus one की पावर माइनस टू हो जाएगी, उसमें प्लस वन करेंगे नीचे भी वही पावर आएगी, तो ये क्या हो जाएगा माइनस का one by x plus one और प्लस में थ्री इंटू इसका क्या हो जाएगा log of mod x plus two और प्लस में सी। ये आंसर हो गया मेरा। क्लियर? ये पता लग गया होगा ना, ऊपर जाएगा तो x plus one की पावर माइनस टू हो जाएगी, इंटीग्रेशन करेंगे प्लस वन, नीचे भी माइनस टू प्लस वन, तो क्या आ गया ऊपर x plus one की पावर माइनस वन, नीचे माइनस वन, इस माइनस वन से ये माइनस हो गया, इसको नीचे लेके आएंगे one by x plus one हो जाएगा। क्लियर हो गया क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कोई भी प्रॉब्लम किसी प्रकार की लगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.